नमस्कार। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस नई प्रस्तुति में मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं एक जानी मानी हस्ती से जिन्होंने पीआर को लेकर अपनी ज़िंदगी का एक मिशन बना लिया है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से बतौर एजीएम रिटायर हुए हैं। वहाँ पर भी अपने इस टैलेंट को लेकर, अपनी स्मार्टनेस को लेकर वो काफ़ी लाइमलाइट में रहे हैं। उन्होंने, उनका ये मानना है कि पीआर हम सब करते हैं बट उसकी इम्पोर्टेंस को नहीं जान पाते। वो आज हमसे बात करने जा रहे हैं कि किस तरह से पीआर इम्पोर्टेंट होता है, किस तरह से हम पीआर कर सकते हैं और किस तरह से हम पीआर को अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा बना सकते हैं। इनके इस मिशन को देश में ही नहीं बल्कि विदेश में भी काफ़ी रिकग्नाइज़ किया गया है। उनकी इस अचीवमेंट्स के बारे में, इस प्रसिद्धि के बारे में आज हमसे बात करने जा रहे हैं डॉक्टर अजय कुमार अग्रवाल जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में।
धन्यवाद पूनम जी, बहुत अच्छा लगा आज जो हम लोग इस तरह पे बात कर रहे हैं, क्योंकि ये सब्जेक्ट पब्लिक रिलेशन सब्जेक्ट ऐसा है कि बहुत ज़रूरी है, सब करते हैं।
जी। जी। जी।
इसके लिए एक पैशन होना चाहिए और वो पैशन में मुझे शुरू से था।
जी।
ये पैशन किससे आया है मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे फादर he was a social activist, तो क्या करते थे, शाम को रोज़ चार पाँच लोग घर में खाना खाने आते थे।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
और वो मेरे फादर का क्या था कि सब भाई बहनों को बुलाते थे, उनसे कहते थे बात करो, बात करने के बाद चले जाओ।
अच्छा। अच्छा।
मतलब from that place that time मेरे को थोड़ा सा चेंज हुआ कि हर समय बात करने का क्या, क्या पर्पज़ है, बात करना चाहिए।
जी।
लोग क्या करते हैं कि आप इनिशिएटिव नहीं लेते, अगला इनिशिएटिव लेता है, कोई बात नहीं है, आपको इनिशिएटिव लेना चाहिए।
जी। जी।
और मेरा एक, एक ये मैं पैशन है, समझ लीजिए आप क्या है कि मैं चाहता हूँ कि जहाँ भी मैं जाऊँ, I want to be outstanding, I want to be different from others, मैं जो सबसे अलग रहना चाहता हूँ।
जी। अच्छा। जी।
और जहाँ मैं जाऊँ कोशिश यही करता हूँ मैं अपनी छाप वहाँ पर छोड़ के आऊँ, तभी आपको रिकग्निशन नहीं मिल, मिलेगा, नहीं तो कहाँ से मिलेगा रिकग्निशन।
How nice. जी, जी।
और पीआर ऐसा ऐसा है कि इवन जानवर लोग भी पीआर करते हैं, बच्चे भी पीआर करते हैं।
अच्छा।
पीआर जो है different from person to person, और जैसे organisation to organisation, place to place.
जी। ji. जी।
अब जैसे हमारा बैंक में था, मेरा पीआर था मेरे कस्टमर से, मेरे बॉसेस से, मेरे जूनियर्स से, और मेरे टारगेट ऑडियंस मेरे कस्टमर थे।
जी। जी।
अब पब्लिक रिलेशंस में क्या होता है कि हमारी ब्रांचेज रूरल एरियाज में भी होती है, तो रूरल एरियाज को कैसे प्रमोट करना, उनको रूरल एरिया ब्रांचेज को कैसे प्रमोट करना, लोगों को जो हमने सहायता दी है उसको कैसा हाईलाइट करना, उसमें भी हम अपने ऑल इंडिया रेडियो दूरदर्शन की टीमों को लेके जाते थे, उनका इंटरव्यू कराते थे, उससे अवेयरनेस क्रिएट होती थी कि भाई आप जो है बैंक के पास कैसे पहुंच सकते हैं, किस तरह से आपको लोन मिलेगा, आपकी तरक्की किस तरह से हो सकती है।
जी। जी। अच्छा। जी। अच्छा। अच्छा, तो हम एक्चुअली पीआर की डेफिनेशन को एक बहुत फॉर्मल तरीके से देखते हैं कि भाई जैसे आपने बोला कस्टमर्स आते हैं, उनसे एक रिश्ता बना के रखना, और ये आमतौर पे हमारी एक अंडरस्टैंडिंग होती है कि पीआर, मुझे आपसे कुछ काम है, मैं आके आपसे बहुत अच्छे से बात करूं, आपसे, मतलब अपने जहाँ पे मेरा काम, it's a transactional relationship कि भाई हमारा काम हो गया तो थैंक यू वेरी मच, और हम उस अच्छे नोट पे अपने उस ट्रांजैक्शन को ख़त्म करते हैं।
जी।
बट जैसे आपने बोला कि पीआर एक बहुत ऑनगोइंग एक्टिविटी है, एक लाइफ लॉन्ग एक्टिविटी है, एक इन्वेस्टमेंट है जो आप एक दूसरे में शायद करते हैं। तो पीआर के इस पूरे जो रिलेशनशिप के बारे में हमें बताइए कि पीआर किस तरह से करना चाहिए और पीआर का असली मतलब क्या है?
देखिए मैं बताया आपको, जैसे कि पीआर जो है, लोग कहते थे डाइनिंग एंड वाइनिंग, इसको पीआर करते थे।
अच्छा।
देखिए वो पीआर नहीं है।
जी।
पीआर इज there, मैं आपके दिल में अपनी जगह बनाऊं। दूसरे से बात कर, लोग काम के लिए जाते हैं, काम के लिए जाने का ज़रूरत नहीं, खाली काम के लिए बचाइए आप, उसके बाद भी रिलेशनशिप मेंटेन करिए।
जी।
आप कभी, जैसे मैंने बैंक में था मैं, तो बहुत से जो भी जिससे रिलेशनशिप बनाता था वो परमानेंट होता था।
जी। जी।
मैं आपको बत, मैं फिर से बताना चाहूँगा आपको, जब मैं आया था हैदराबाद में एक आदमी को नहीं जानता था, अब कम से कम चार से छः लाख आदमी मेरे को बाय नेम और इन पर्सन जानते हैं।
वाह। जी।
ये मेरे जैसे छोटे आदमी के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है।
वाह। <laughs> जी।
और कहीं भी आप जाइए, आप अपना इम्प्रेशन, अपना मार्क, अपनी प्रेजेंस लोगों को फील कराइए।
जी।
अब जैसे फ्रेंड्स के कोई फंक्शन हो रहा है, लोग जाते हैं, खाया पिया, किसी से ना मिले ना जुले, वापस चले आए, वो पर्पस डिफीट होता है।
जी। जी। निकल गए। जी।
आप जाइए वहाँ पे, आप लोगों से मिलिए, आप लोगों से बात करिए, और एक लोगों को खुशी होनी चाहिए कि हाँ भाई पूनम जी आई मज़ा आया, पूनम जी नहीं आई मज़ा नहीं आया। This should be the feeling of the people.
Very nice. बहुत आपने फंडामेंटली अच्छे से एक्सप्लेन किया है, पर ये थोड़ा सा मुश्किल नहीं है? मतलब जैसे ये इंसान के नेचर पे भी डिपेंड करता है। थोड़े लोग जो होते हैं बहुत इंट्रोवर्ट होते हैं, शायद आप जैसे लोग, मेरे जैसे लोग जो एक्सट्रोवर्ट हैं, जो लोगों से बात करना पसंद करते हैं, वो जाएंगे और अपनी एक प्रेजेंस फील करवाएंगे।
जी।
बट जो इंट्रोवर्ट होते हैं, जो थोड़ा सा पर्दे के पीछे रहना चाहते हैं, उनके लिए पीआर करना शायद कितना मुश्किल है, या उनके लिए आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
नहीं, मैं सलाह यही देना चाहूँगा, पीआर सब करते हैं, वो भी पीआर करते हैं, लेकिन क्या होता है कुछ जो लोग इंट्रोवर्ट होते हैं वो बहुत जल्दी ऊपर नहीं आ पाते हैं।
अच्छा। <laughs>
अब मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, आप कहीं भी जाइए, आप कुछ लोग होते गए खराब चले आए।
अच्छा।
अब मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ।
जी। जी।
एक बार एक नेशनल कॉन्फ्रेंस थी public relation society of India की कलकत्ता में, तीन दिन की थी ये।
जी। अच्छा।
उस पर जो है वहाँ पे 500 डेलीगेट्स थे।
जी।
अब मैंने बताया ना मेरा नेचर कि I want to meet everyone, I want to leave my mark.
ji.
मैं बिल्कुल नया था, मैं किसी को जानता नहीं, बहुत इस फील्ड में बिल्कुल नया था।
जी। जी।
तो मेरा क्या था कि मैं 500 आदमियों से कैसे मिल लूँ, तीन दिन में कैसे मिल लूँ।
जी।
अच्छा, बीच बीच में सेशन होते थे, ज़्यादा टाइम नहीं होता है।
हाँ।
तो मैंने कुछ कि मेरे को अपने को पॉपुलराइज करना। अच्छा, वहाँ पे मेरे डांस पे जाने का भी कोई चांस नहीं था, there was no chance for me.
ओ।
तो how to popularize myself, how to people should know about me. तो मैंने उसके लिए क्या करा था कि मैंने दो सेशन लंच से पहले होते थे, दो सेशन लंच के बाद होते थे, और हर सेशन के बाद क्वेश्चन आंसर सेशन होता था।
जी। ओके। ओके।
तो उन्होंने कहा कि भाई फर्स्ट सेशन होने के बाद उन्होंने कहा any question, I raise my hand.
अच्छा।
यस, उन्होंने कहा ये पूछिए, आप क्वेश्चन पूछिए।
जी।
तो मैंने कहा आई मैं I am Ajay Kumar Agarwal, public relations officer, Central Bank of India, Hyderabad.
Okay.
मैंने पूछा क्वेश्चन, क्वेश्चन जब पूछते तो आप दो चार लोग देखेंगे आपको, है ना, कि भाई क्या पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है।
करेक्ट।
अच्छा, उसके जब क्वेश्चन आप पूछते हैं तो उसमें जो है आपको भी जो है पूरा नॉलेज भी होना चाहिए सब्जेक्ट के बारे में, नहीं तो आपकी मजाक बनेगी।
करेक्ट. Correct. करेक्ट.
सेशन सेकंड सेशन में भी मैंने पूछा, क्वेश्चन पूछा, हाथ रजिस्टर, मैंने कहा, मैंने खाली नहीं कहा, खाली क्वेश्चन नहीं पूछा, मैंने कहा I am Ajay Kumar Agarwal, public relations officer, Central Bank of India, Hyderabad, पूरा बोला मैंने।
अच्छा। <laughs> okay.
सेकंड सेशन, थर्ड सेशन, सब में मैंने यही कहा कि मैं Ajay Kumar Agarwal, public relations officer, Central Bank of India, Hyderabad, पूरा बोला मैंने।
अच्छा।
भाई जब तक आपके माइंड में रजिस्टर नहीं होगा, आप दूसरे दिन फर्स्ट सेशन, सेकंड सेशन, बहुत से लोग आए शाम को डिनर पे भी जब आए थे तब भी लेते, अब क्या करते, पूछता पूछा उन्होंने।
करेक्ट। अच्छा।
उसका थर्ड सेशन जब हुआ शुरू, तो उसके बाद फिर मैंने क्वेश्चन पूछा। I just raise my hand, I I said I am Ajay Kumar Agarwal, पूरा पब्लिक जो बैठे थे, ऑडियंस बैठे थे, I am public relations officer, Central Bank of India, Hyderabad.
<laughs> सबने बोला होगा। <laughs> हाँ। <laughs>
तो मेरा पर्पज़ क्या था, लोग मेरे को जाने। मैंने खाली अजय कुमार अग्रवाल बोला, बस समझे हुए।
जाने।
तो ये पब्लिक रिलेशन ऐसी चीज़ है कि शुड हैव, अंदर से आपको महसूस होना चाहिए कि आपको प्यार करना है, कहीं भी जाना है, कुछ करके आना है।
जी।
बहुत सारी चीज़ होती है पब्लिक रिलेशन में, जैसे आपका dress,
ji.
appearance, how you present yourself, how you talk, how you behave, your actions, manners, habits, everything conveys what type of person you are.
ji. True. जी।
मैं बता रहा हूँ, एनिमल से भी हम सीखते हैं, वो भी प्यार करते हैं।
जी।
तो मान लीजिए आप ऑफिस के टाइम पे जो ओनर होता है, तैयार होता है, जाता है, तो कुत्ता उसके डॉग जो उसके पीछे पीछे घूमता रहता है और उसको गेट तक छोड़ने आता है।
अच्छा। जी। जी। ट्रू।
शाम को जब लौट के आते हैं तो बेल बजाते ही सबसे पहले ये रिसीव करने जाता है, और जब तक आप उसको हग नहीं करेंगे, उसको टच नहीं करेंगे, वो आपके पीछे आके घूमता रहेगा।
सबसे पहले वो रिसीव करने जाएगा। जी। घूमता रहेगा।
पर्पज़ क्या है, वो क्या कहना चाहता है, बोल नहीं सकता, कम्युनिकेट नहीं कर सकता।
जी।
वो अपनी भाषा में कम्युनिकेट करता है कि हाँ मैंने आपको मिस किया, सुबह से शाम तक मैंने आपको मिस किया और आई केयर फॉर यू, मतलब वो भी कम्युनिकेट करता है। अब छोटा बच्चा क्यों रोता है?
जी, जी। अटेंशन चाहिए, प्यार चाहिए।
अटेंशन चाहिए, भूख भूख लगी होती है तो रोता है।
जी।
अब वो बोल तो सकता नहीं, ये तो नहीं कह सकता माँ मुझे दूध दो, तो रोक के अपना कम्युनिकेट करता है।
ट्रू।
एवरीबडी कम्युनिकेट्स, पॉजिटिव और निगेटिव।
जी, जी। बहुत आपने अच्छी बातें कही है। आई थिंक uh, बहुत छोटे-छोटे इसमें से हमारे लेसन्स है, लर्निंग है जो uh, बहुत उठ के आ रहे हैं कि पीआर मतलब वैसे हर इंसान करता है और uh, इसका मुझे सबसे बड़ा एक डेटरेंट ये लगता है कि हमारा ईगो, शायद हमारा ईगो हमें इफेक्टिवली पीआर या इफेक्टिवली कम्युनिकेट करना करने का सबसे बड़ा बैरियर है। तो ये जो आपने बातें बताई हैं, अ, मैं मैं मानती हूँ कि आपने एक बेस्ट सेलर बुक भी लिखी है, उसमें काफ़ी आपने ये सारे टिप्स और अ, इसमें सजेशंस भी दिए हैं। अपनी किताब के बारे में बताइए और ये बताइए कि लिखने के प्रति आपकी रुचि किस तरह से गई? मतलब आपको समय कैसे मिलता है कि आप पीआर में इतना इन्वेस्टमेंट करते हैं, बिकॉज़ उसमें टाइम लगता है, उसमें एनर्जी लगती है। फिर आपने उसको किताब में भी एक लिखा है ताकि आप और लोगों तक पहुँचे। तो आपकी किताब में क्या है और आपने किस तरह से समय निकाला, आपकी रुचि किससे हुई लिखने के प्रति?
देखिए, रुचि तो मेरी जब मैं बीएससी पार्ट वन में था, कॉलेज की मैगजीन में मैंने आर्टिकल लिखा था।
जी।
<clears throat> मैंने बताया ना, I want to be different.
अच्छा। अच्छा।
पहला आर्टिकल मेरा कॉलेज की मैगजीन में था। फिर मैं रामपुर में सेंट्रल बैंक में पोस्ट हुआ।
जी।
फिर मैंने वहाँ पे, उससे पहले मैं सात पेपर्स का कॉरस्पॉन्डेंट भी था, सेवन न्यूज़ पेपर ऑनरेरी।
अच्छा। ओके।
जब मैं हैदराबाद रामपुर में आया तो वहाँ पे मैंने पेपर्स में आर्टिकल लिखना शुरू किए।
जी।
उसके बाद दूरदर्शन ऑल इंडिया रेडियो पे मेरा इंटरव्यू हुआ, खो खो खिलाड़ी, यूनिवर्सिटी कैप्टन के खो खो खिलाड़ी का।
अच्छा। अच्छा।
इसके बाद जो है मैंने कई प्रोग्राम ऑल इंडिया रेडियो में दी और ये आर्टिकल लिखता रहा। फिर मैंने वहाँ पे सोशल क्लब वगैरह ज्वाइन किया, लियो लायंस क्लब।
जी। अच्छा। हाँ।
तो वहाँ आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
ओके।
और मैं बता रहा हूँ, I was clerk only in Rampur, लेकिन मैं कहीं घर से ऑफिस जाता था तो भी मेरे को रास्ते में लोग बोलते थे सर चाय पी के जाइए।
अच्छा।
एक क्लर्क, कितने क्लर्क होते हैं?
अच्छा। जी।
तो क्या होता है, ये आपकी नेचर के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से कैसे बात करते हैं।
ट्रू।
अब ईगो वाली आपने बात बताई, वो भी पीआर है,
जी। अच्छा।
बट वो लोग कहते हैं कि अरे यार इसको बहुत ईगो, इसके पास मत जाओ। Am I right?
ट्रू।
तो ईगो तो अगर जो आदमी के अंदर ईगो है वो पीआर नहीं कर सकता।
ट्रू।
ईगो आपको एक साइड में रख के बात करनी पड़ेगी।
जी, बिल्कुल।
तो ये बहुत ज़रूरी है कि आदमी में कि भाई आपको, जैसे मान लीजिए आपके पास आप आए, हम आप बड़े लोग हैं, बड़े पोजीशन पे हैं, किस बात की ईगो? अभी अगले पल क्या होने वाला है आपको मालूम है क्या?
नहीं।
नहीं मालूम। अगर अच्छी नेचर है तो आपको लोग पसंद करेंगे, ख़राब नेचर रहेंगे तो कहेंगे यार ये बेकार आदमी है, है ना, तो हम नहीं जाएंगे।
ट्रू।
तो ये सब चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें काउंट करती है। अब एक छोटा सा एग्जाम्पल और देता हूँ मैं। अब ये ड्रेस सेंस का आपने बताया था, पीआर कैसे करते हैं।
जी।
एक बार मैं आई मैं यहाँ का आंध्रा आंध्रा और कर्नाटका का इंचार्ज था, उस समय आंध्रा डिवाइड अनडिवाइडेड था।
जी। धन्यवाद था, हाँ।
तो मैं वहाँ पे गया डायरेक्टर दूरदर्शन से मिलने बेंगलोर।
ओके।
उस समय खाली दूरदर्शन नहीं होता था और कोई चैनल नहीं होता था।
जी।
तो मैं मैं उनसे मिलने गया तो मैं उनको जानता नहीं, वो मेरे को जानते नहीं। मैं उनके पीए के पास गया, कार्ड दिया उसको कि भाई, तो साहब बोला, वो उन्होंने कहा कि भाई साहब नहीं है, अभी आते होंगे, आप बैठ जाइए।
ठीक है।
ऑलरेडी वहाँ पे पच्चीस तीस आदमी बैठे हुए थे मुझसे पहले।
ओके।
एक कुछ समय बाद एक साहब आए, वो ही हैड ए ग्लांस, लोगों को देखा कौन बैठा है और अंदर चले गए। पाँच मिनट बाद उनके पीए आते हैं कि करें साहब ने आपको बुलाया है।
अच्छा।
सी ओवर जो भी ओवरलुकिंग ऑल अदर पर्सन जो पीछे पहले बैठे थे उनको भी छोड़ के मेरे को बुलाया। क्यों?
जी।
I was well dressed, I was in tie, I was in suit, properly dressed, combed and shoes.
okay.
तो क्या होता है, that is the first impression.
बहुत फ़र्क पड़ता है appearance. जी।
आपका जो है फिफ्टी परसेंट काम वैसे ही हो जाता है, आपकी ड्रेस देख के, आपकी प्रेजेंट प्रेजेंटेशन देख के वही हो जाता है।
बिल्कुल, वेरी ट्रू।
तो आप कहीं भी जाइए, इस तरह से जाइए कि हाँ भाई वेल ड्रेस्ड, अरे भाई ये आदमी हमेशा वेल ड्रेस्ड रहता है, ये बहुत चीज़ ज़रूरी है।
जी। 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 वो बोलते हैं ना कि जो आपका इंप्रेशन होता है वो फर्स्ट टेन सेकेंड्स में होता है। There is something called power dressing, और इससे क्या अपने आप का एक कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है। मतलब ऑफकोर्स एक विजुअल जो प्रेजेंटेशन होता है वो तो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बट इससे आपका खुद का भी आत्मविश्वास बहुत बढ़ता है कि uh, भाई मतलब I am well presented. आपका जो वो एक फर्स्ट इनिशियल बैरियर है वो भी ब्रेक होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपने कहा है, और हमारी ऑडियंस जो आज हमें देख रही है, सुन रही है, प्लीज़ अंडरस्टैंड करिए कि पीआर करना जितना इंपॉर्टेंट है उतना अपने आप को प्रेजेंट करना भी बहुत ज़रूरी है। आपके मुंह से निकला हुआ पहला शब्द उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना सामने वाला जब आपको देख के एक इम्प्रेशन बनाता है, वो बहुत आपको वो पहला बैरियर ब्रेक करने में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये एक बहुत, आप अपने नोट्स लिख लीजिए मेरी प्यारी ऑडियंस कि आज हम पीआर के जो स्किल्स अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं वो किस तरह से हम हम हमें आगे चल के काम आएंगे। चाहे आप लाइफ में कोई इंटरव्यू दे रहे हो, चाहे आप कोई जॉब के लिए जा रहे हो, चाहे आप किसी से मिलने भी जा रहे हो, कोई छोटे से छोटे काम के लिए भी, ये सारी चीज़ें हमें बहुत काम आएंगी लाइफ में। हम आपकी बुक के बारे में बात कर रहे थे, फिर ये बताइए कि बुक में आपकी कितनी रिसर्च गई है, कितने आपकी लाइफ के सालों का जो एक्सपीरियंस रहा है, किस तरह से आपने वो सारे डॉट्स जोड़ कर ये बेस्ट सेलर लिखी है?
मैं बता रहा कि मैं चाहता था कि मैं इस बुक मैंने पैसे के लिए नहीं लिखी है, हालांकि अभी तक चार हज़ार बुक सेल हो चुकी है और अभी मेरी हिंदी में भी इसका ट्रांसलेशन आ रहा है।
जी। अच्छा।
और लेकिन क्या है कि बुक मैंने इसलिए लिखी थी, लोग पब्लिक रिलेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
कोई आपके पास कस्टमर आता है, बहुत गुस्से में कस्टमर आते हैं, ब्रांच मैनेजर अगर प्रॉपर ध्यान दें, पहली बात तो जो है कस्टमर काउंटर पे आता है, उसको इधर उधर नहीं भेजना चाहिए।
जी। जी। जी।
और सीधा अगर नहीं मालूम है तो उसको ब्रांच मैनेजर के पास भेज देना चाहिए।
जी।
ब्रांच मैनेजर के पास आएगा तो मैं बताता हूँ, सिखाता भी हूँ लोगों को जब पढ़ाता हूँ मैं कि जो है he should offer a chair.
Correct.
अगर उसको चेयर दे दी, उसका गुस्सा सेवेंटी फाइव परसेंट कम हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट कम हो जाएगा।
कम हो जाता है, हाँ।
अभी भी सेवेंटी फाइव है।
अच्छा।
आपने किसी को बोला भाई एक चाय लेके आओ, चाय लेके आए, आपने उससे अच्छी बात की, सर क्या प्रॉब्लम है, I am telling you he will forget the problem. जिस प्रॉब्लम के लिए आया था वो प्रॉब्लम भूल जाएगा, क्योंकि आपका बिहेवियर अच्छा है।
करेक्ट। <laughs> करेक्ट।
ये बहुत ज़रूरी है।
ज़्यादातर ये भी नोटिस किया गया है कि प्रॉब्लम <coughs> इससे नहीं होती कि मतलब मेरी मेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, प्रॉब्लम इस चीज़ से होती है कि आपने किस तरह से उनको फील कराया, ट्रीट कराया। एक बहुत ही फेमस ऑथर है, uh, मुझे याद नहीं आ रहा है अभी उनका नाम, आई थिंक वो आपके भी फेवरेट ऑथर है। उस उन्होंने ये कहा है कि people will forget how you, आपने उनके लिए क्या किया या आपने उनके लिए क्या सोचा या क्या, but people will not forget how you made them feel. वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो बैंकिंग में हो, जैसे आपका करियर बैंकिंग में रहा है, बट कोई भी फील्ड में हो, लोग कभी ये भूल नहीं सकते कि उन्होंने आप कि आपने उनको कैसा फील कराया है, which is I think the essence of how we treat each other. और जो ह्यूमन रिलेशनशिप्स है, चाहे वो आ, मतलब हस्बैंड वाइफ का हो, माँ बच्चे का हो या ट्रांजैक्शनल हो, बहुत ज़रूरी है कि हम उन्हें अच्छा फील कराएं, उतना इम्पोर्टेंस दे और ये बताएं कि yes you are important for us. यही आई थिंक आपकी बातों से एसेंस ऑफ पीआर उठ कर आ रहा है। तो uh, इसी बात पर हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। I hope ये इंटरव्यू देखकर आपको भी अच्छा फील हो रहा है। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ जुड़े रहिए। हम बात कर रहे हैं डॉक्टर अजय कुमार अग्रवाल जी से, जो हमसे बात कर रहे हैं पीआर और उसकी इम्पोर्टेंस के बारे में। Welcome back. हम बात कर रहे हैं डॉक्टर अजय कुमार अग्रवाल जी से, जो हमसे बात कर रहे थे पीआर और उसकी इम्पोर्टेंस के बारे में। उन्होंने एक बेस्ट सेलर बुक लिखी है जिसमें उन्होंने अपनी ज़िंदगी के सारे एक्सपीरियंसेस, अपना सारांश उसमें लिखा है और चाहते हैं कि उनकी ये आवाज़, उनका ये मिशन सब तक पहुँचे और अपने इस काम को जारी रखने के लिए वो पूरा अपनी अपना टाइम, अपनी मेहनत पीआर के मिशन को आगे लेके जाने में पूरी अपनी कोशिश कर रहे हैं। इनकी इस मेहनत को, आपकी इस मेहनत को देश में ही नहीं विदेश में भी काफ़ी सराहना मिली है, काफ़ी आपको रिकग्निशन मिला है। आपने भारत गौरव अवार्ड जीता है जो कि एक बहुत ही प्रेस्टिजियस अवार्ड है। आई थिंक ये ब्रिटिश पार्लियामेंट में आपको मिला है।
जी हाँ जी।
हमें इसके बारे में बताइए, हम चाहते हैं कि आप अपनी तारीफ़, अपना पीआर आप खुद करें और हमें बताएं कि आपकी अवार्ड्स की जर्नी और किस तरह से देश विदेश में आपको ये रिकग्निशन मिला है, उसके बारे में हमें बताइए।
मैंने इसके ऊपर एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने, मैंने इसके ऊपर एक आर्टिकल भी लिखा है कि आप अपने अचीवमेंट्स का खुद प्रचार करिए।
अच्छा। अच्छा।
मैंने जो भी अच्छा काम किया है, अगर मैं अपने बॉस को नहीं बताऊंगा तो हमको रिकग्निशन कहाँ से मिलेगा, प्रमोशन कैसे मिलेगा, या पब्लिक को नहीं बताएंगे तो लोगों को कैसे पता चलेगा।
जी। पता कैसे चलेगा? ट्रू। ट्रू।
कुछ लोग कहते हैं अरे भाई ये तो अपनी अपने बारे में बात करता था, ढम ढम करता था। नहीं, वो गलत है।
जी। अच्छा।
पब्लिक रिलेशन क्या है? कम्युनिकेशन। आप बताइए आपने अपने बारे में क्या क्या है, क्या करना चाहते हैं, क्या आपका एम है और किस तरह से कर रहे हैं।
जी। जी।
अब मैं आपको बताता हूँ, इसलिए जो है मेरे को अभी रिसेंटली मैं गया था लंदन, लास्ट मई में गया था, उसमें मेरे को ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर इंटरनेशनल भारत गौरव अवार्ड मिला।
जी। वाह।
दैट अवार्ड ये जो है दिया जाता है आउटसाइड इंडिया सॉइल, इन भारत की प्रतिनिधि में नहीं, बाहर के देशों में दिया जाता है।
अच्छा। अच्छा।
और ये जो है outstanding achievers in the profession ये दिया जाता है।
ओके।
मैं यहाँ पे इस दिन मैं गया था जब वहाँ पर प्रोग्राम अवार्ड लेने के लिए, तो वहाँ पे सत्रह कंट्रीज के लोग आए थे, सेवनटीन कंट्रीज के लोग आए थे।
जी। अच्छा।
उसमें सेवनटीन कंट्रीज में ये उन्होंने टोटल पच्चीस लोगों को अवार्ड दिया था, उसमें से मैं मैं एक था।
वाह।
ये अवार्ड बहुत से बड़े बड़े लोगों को मिल चुका है, जैसे कल्याण सत्यार्थी हैं, नोबेल लॉरेट्स हैं, मनोज कुमार हैं, बहुत बहुत बड़े बड़े लोगों को मिला।
फैंटास्टिक। अच्छा। जी।
मैं किस्मत वाला हूँ कि मुझे भी ये अवार्ड मिला है।
<laughs> नहीं, मतलब आपने कुछ ना कुछ ज़रूर ऐसा काम किया है और काफ़ी लोगों को आपने इम्पैक्ट किया है, तभी तो आई थिंक देश में ही नहीं बा, बाहर भी आपको इतना रिकग्निशन मिल रहा है। और एक ऐसा फील्ड चूज़ करना जिसमें कि अ, शायद मतलब ऐसा लोग जानते नहीं हैं या फिर सबकॉन्शियसली करते हैं, बट उस चीज़ को बाहर उभार कर लोगों तक लाना एक अपने आप में बहुत काबिल तारीफ़ है। आप बताइए आपका वो एक्सपीरियंस कैसा रहा अवार्ड?
वहाँ पे क्या, ये तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था क्योंकि that was my life time achievement award. उसमें जो था वहाँ पर जो मिला था अवार्ड, क्योंकि एक व्यक्ति के लिए रिकग्निशन बहुत इंपॉर्टेंट है और हर आदमी चाहता है रिकग्निशन।
जी। एब्सोल्युटली।
ऐसा नहीं कि मैं ही चाहता हूँ या आप चाहते हैं, हर आदमी चाहता है, लेकिन उसके लिए प्रयास करना पड़ेगा, इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, इथिक्स को फॉलो करना पड़ेगा। अब और you have to act, जो एक्ट करना है एज पर सिचुएशन, सिचुएशन के हिसाब से, माहौल के हिसाब से आपको एक्ट करना पड़ेगा।
जी। तो आपकी अवार्ड्स की जर्नी के बारे में बताइए। तो ये तो आपके करियर का शायद पीक रहा है जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में आपको अवार्ड मिला है, बट किस तरह से यहाँ पे इंडिया में भी रहकर आई थिंक आप काफ़ी सारे uh, शहरों में, काफ़ी सारे स्टेट्स में जाकर uh, उनकी जो गवर्नमेंट्स हैं उनके साथ भी मिलकर आपने काफ़ी काम किया है और वहाँ से भी आपको काफ़ी अवार्ड्स मिले हैं।
जी।
आपकी इस जर्नी के बारे में बताइए।
देखिए, अवार्ड्स की तो एक बहुत लंबी लिस्ट है, अगर मैं बताऊंगा तो सुबह से शाम हो जाएगी, लेकिन इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मैं आपको बता देता हूँ।
अच्छा। <laughs> जी।
मुझे I was national president Public Relations Council of India, तो मेरे को जो है I got life time achievement award in the field of public relations at national level.
अच्छा। अरे वाह! अच्छा।
That is highest award public relations field में है।
जी।
अभी मैं presently I am the national president International Chamber of Public Relations, और मैं बहुत सारी संस्थाओं से जुड़ा हुआ हूँ।
अच्छा।
इससे पहले मैं एक बार मुझे रोम में बुलाया था की नोट स्पीकर, वहाँ पे जो है एक ऑर्गेनाइजेशन थी, उन्होंने बताया था as a keynote speaker on the topic democracy politics.
जी। अरे वाह!
तो उसमें जो है मैं गया था, I was keynote speaker. Audience कौन था वहाँ पर? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के और क्या नाम पेरिस यूनिवर्सिटी के, सब टॉप क्लास के लोग थे।
वाओ! अच्छा।
उसके बाद मेरा एक लेक्चर था क्राइसिस कम्युनिकेशंस के ऊपर, लुइस यूनिवर्सिटी रोम में ही था, तो that was also very much appreciated by them.
अच्छा। Very nice.
फिर एक लेक्चर मेरा था पब्लिक रिलेशन में लंदन में, तो लंदन में भी वहाँ पर गया मैं, पीआर के बारे में बात किया।
अच्छा।
तो क्या होता है कि आपको सब्जेक्ट की नॉलेज होनी चाहिए, आपको मालूम है आप किससे बात कर रहे हैं, आपका ऑडियंस कौन है।
जी। एब्सोल्युटली।
आपको आप, जैसे मैंने आपको बताया कि मैं ऑल इंडिया रेडियो या के लोगों को दूर वहाँ पर लेके जाता था गाँव में, ट्रेडिशनल फोक मीडिया यूज करता था गाँव में, क्योंकि लोगों को और कोई मीडियम नहीं था इंटरनेट का, तो वो उसको मैं यूज़, आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आपको कौन सा मीडियम लेना है, किस तरह से बात करनी है, किसको अप्रोच करना है।
जी। जी। पता नहीं था, हाँ। जी।
पब्लिक रिलेशन जैसे आपको मैं बताऊंगा, ये डिसिप्लिन फंक्शन है और इसी deliberate plan and sustain efforts to establish and maintain.
okay. Okay.
आपने किसी से कोई दोस्ती की तो उसको आपको मेंटेन करना पड़ेगा फॉर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग।
जी। जी। जी।
अब आपका एम क्या है? किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, किसी की व्यक्ति का एम ये होता है कि भाई सक्सेसफुल होना, पैसा आना, अर्निंग, उसके बिना काम नहीं चलेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो जो है अब जैसे बैंक में है, अब बैंक में हर आदमी पीआर मैन है, ऐसे अंदर कि we are giving a service to the person inside person, to the person standing outside on a payment, on service charge.
जी। जी। True. okay.
पहला पीआर आदमी जो है, गार्ड जो होता है ना गेट के ऊपर, वो पीआर है। अगर मैंने आया वो आपने से उससे नमस्ते की तो आपको खुशी होगी, है ना।
अच्छा। जी। जी। बिल्कुल।
तो वो है पीआर का मतलब वो है।
क्योंकि फंडामेंटली आई थिंक इसका प्रिंसिपल ये है कि हर इंसान चाहता है कि उसको रिकग्निशन मिले, चाहे वो मतलब प्यून लेवल पे भी हो या जैसे वो कोई बहुत सीनियर लेवल पे भी हो।
जी।
तो जब आप उन्हें रिकग्निशन देते हैं, जब आप उन्हें वो इम्पोर्टेंस देते हैं, जब आप उन्हें वो जेन्युइन एक फीलिंग देते हैं, चाहे वो बड़ी पोजीशन में हो चाहे वो छोटी पोजीशन में हो, बट हर इंसान को वो इम्पोर्टेंस और वो रिकग्निशन चाहिए, जो अगेन I feel कि पीआर करने का एक बहुत फंडामेंटल प्रिंसिपल है।
ये चीज़ को आपने बखूबी अंडरस्टैंड किया और अपनी लाइफ में इसे उतार कर I think इसका एक एग्जाम्पल बनाकर आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ, उसके लिए मैंने किताब लिखी, बताया ना आपके, public relations a tool for success.
जी। जी।
इसमें मेरा 47 ईयर्स का एक्सपीरियंस है और this is become best selling book so far.
अरे वाह!
अभी 4000 books we have been sold, it has sold.
अच्छा।
और जिसने भी पढ़ी ये बुक उसने इसको पसंद किया है।
जी।
पब्लिक डिमांड पे अभी हमने 1000 बुक्स और छपा रहे हैं उसको कि लोगों को इतनी अच्छी लगी।
अच्छा।
तो मैं चाहता हूँ, money is not important for me, मैं ये चाहता हूँ कि पब्लिक के मेरा जो मैसेज है, जो इम्पोर्टेंस ऑफ पब्लिक रिलेशंस है, वो हर व्यक्ति के पास पहुँचे।
वेरी नाइस। जी। जी।
वहाँ पर हर व्यक्ति सक्सेस, मैं ये नहीं चाहता हूँ मैं ही सक्सेसफुल हूँ, मैं चाहता हर व्यक्ति सक्सेसफुल हो।
फैंटास्टिक। जी। फैंटास्टिक। आई थिंक ये बहुत खूबसूरत एक मिशन पे आप निकले हैं, जिस तरह से आपने अपनी किताब लिखी है, आई थिंक वो आपने बताया कि हिंदी में भी अब ट्रांसलेट हो रही है। तो पीआर आपने जैसे बताया कि सब करते हैं, चाहे वो कोई भी भाषा में हो, अपने लेवल पर पोजीशन के हिसाब से सब सब करते हैं।
जी।
तो हिंदी से किस तरह से आप जुड़े रहे हैं? हिंदी जैसे हमारी बोलते हैं ना राष्ट्रभाषा है और हम हर साल 14 सितंबर को अपना हिंदी दिवस भी मनाते हैं। तो हिंदी के प्रति अ, मतलब आपकी जो, जैसे आप रामपुर से आए हैं उत्तर प्रदेश, हिंदी हमारी बेस लैंग्वेज है वहाँ पर नॉर्थ में।
जी।
हैदराबाद आने के बाद आपको थोड़ी सी दिक्कत तो हुई होगी, वो भी 84 में, जहाँ पे हिंदी को लेकर थोड़ा सा तेलुगु ज़्यादा चलती है यहाँ पर।
ज़्यादा जी।
तो हिंदी को किस तरह से आपने अपनी ज़िंदगी में इंटीग्रेट करके उसे साउथ में स्पेशली किस तरह से हिंदी के प्रति आपने अपना you know जो लगाव है उसको आगे बढ़ाए रखा?
देखिए, मेरे को थोड़ा तकलीफ भी होती है, आपको मैं बताऊँ, फ्रैंकली बताऊँ, हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है।
अच्छा। जी।
हम लोग 14 सितंबर को हिंदी डे सेलिब्रेट करते हैं।
जी।
जब हमारी राष्ट्रभाषा है तो उसको एक दिन सेलिब्रेट करने की क्या ज़रूरत है? पहली बात हमारा जो है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि प्रांतीय भाषा को कम किया जाए, प्रांतीय भाषा का भी अपना अलग रोल है, लेकिन हिंदी जो है, एक मैंने आर्टिकल लिखा था, हिंदी राष्ट्रीय एकता की कड़ी है लिखा, मेरे को लिखने का शौक़ है तो मैंने एक आर्टिकल लिखा, बहुत पहले लिखा था कि हिंदी राष्ट्रीय एकता की कड़ी है।
<laughs> जी। अपनी मान्यता है। अच्छा। अच्छा।
तो एक हिंदी ही एक ऐसी चीज़ है जो क्या नाम जो एक सबको पूरे देश को एक माला में माला में पिरो सकती है और वो बहुत ज़रूरी है।
जोड़े रखती है देश को। जी। ट्रू।
कभी कभी क्या होता है, कभी हम ऐसी जगह पहुंच गए वहाँ पे उनको हिंदी नहीं आती, हमको उनकी लैंग्वेज नहीं आती, तो अपने ही देश में हम जो है अजनबी बन जाते हैं और बिल्कुल तो उसके लिए बहुत ज़रूरी।
वेरी ट्रू।
अभी मैं रिसेंटली गया था, रशिया गया था।
अच्छा।
लोग कहते हैं ना इंग्लिश आनी चाहिए आपको।
हाँ हाँ।
रशिया गया था, वहाँ पे किसी को ना इंग्लिश आती थी ना हिंदी आती थी।
अच्छा।
I had a lot of problem, वहाँ पे बहुत प्रॉब्लम आया था।
जी।
अभी मैं पिछले महीने गया था, मैं कंबोडिया और वियतनाम।
जी।
स्पेशली वियतनाम में तो इतना प्रॉब्लम है वहाँ पर कि आपको हिंदी बोलने वाला, सुनने वाला, समझने वाला नहीं मिलेगा आपको।
अच्छा।
तो क्या होता है, उनकी अपनी लैंग्वेज है, तो जब वो अपनी लैंग्वेज में विश्वास करते हैं, रशिया में अपनी लैंग्वेज में विश्वास करते हैं, बहुत से हर कंट्री की अपनी अपनी लैंग्वेज है।
जी। वेरी ट्रू। जी।
तो हमारी जो भाषा है, हमारी जो हिंदी राष्ट्रभाषा है, हम उसको क्यों ना प्रमोट करें।
जी।
देखिए आपने देखा होगा फॉरेन डिग्निटी जाते हैं, वो अपनी भाषा में बात करते हैं, तो आप अपनी भाषा में करिए बात, सब कुछ चाहिए मत, घबराइए मत, परेशान मत होइए, हिम्मत से काम लीजिए, बोल्डनेस होनी चाहिए, बोल्डनेस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट.
जी। ट्रू। नहीं, जैसे आज भारत की जो छवि भी है बाहर के देशों पे, उसको लेकर भी जो हिंदी के प्रति हो वो एक अलग प्रेम, एक अलग एक्सेप्टेंस आ रहा है हिंदी भाषा को लेकर। तो जैसे आपने बहुत एक इम्पोर्टेंट पॉइंट बोला है, जैसे चीनी हो, रूसी हो, अपनी भाषा को लेकर जितने वो प्राउड फील करते हैं, शायद हम कहीं ना कहीं अपनी भाषा को लेकर इतना प्राउड नहीं फील करते, जो कि नहीं होना चाहिए। लैंग्वेज एक ऐसी चीज़ है जो सबसे हमारी हमारी कल्चर है, हमारी आ, बच्चा भी जब सबसे पहले बोलना शुरू करता है वो अपनी मातृभाषा में ही बोलता है।
बात जी हाँ जी।
तो अपनी ही भाषा को लेकर हमें जो जितना प्राउड फील करना चाहिए, जितनी एक ओनरशिप लेनी चाहिए अपनी भाषा को, वो बहुत खूबसूरत आपने एक पॉइंट बोला है। तो पीआर में इसका क्या महत्व है, कैसे आप दोनों को जोड़ेंगे, भाषा को और पीआर को? सपोज जैसे आप रूस गए, वहाँ पर उन्हें हिंदी नहीं आती, बट आपको सिर्फ हिंदी आती है, इंग्लिश आती है। उस समय पीआर को बनाए रखना या उस समय पीआर एस्टैब्लिश करना, मतलब वो एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है।
सबसे बड़ा आपको बताता हूँ, आपको एग्जाम्पल लेता हूँ, स्माइल।
हाँ।
अगर आपने किसी से हंस के बात की, प्यार से बात की, sometimes language is definitely a barrier, लेकिन आप जो है फिर आप, अगर आप उसको लगा कि हाँ ये आदमी अच्छा है, उसको फिर पूछना चाह रहा है, कुछ बता बताने वाले को कोई ना कोई कहीं ना कहीं मिल जाते हैं।
जी। जी जी।
तो अगेन इट डिपेंड्स. अब आप बहुत से लोग सोचते हैं मैं क्यों पूछूँ, मैं क्यों बात करूँ, है ना, तो ईगो, फिर ईगो आती है, ईगो जहाँ पे आ गई तो वहाँ पे काम नहीं होता।
हाँ हाँ। ईगो। जी।
और कोई बुरी बात नहीं है, अपनी भाषा आना चाहिए।
जी। जी।
एक संपर्क, हमारी हिंदी जो है एक संपर्क भाषा है। अब जैसे आप चले जाइए नॉर्थ ईस्ट चले जाइए, या आप चले जाइए केरला चले जाइए, या आप चले जाइए तमिलनाडु चले जाइए, हर आदमी अब कोशिश कर रहा है हिंदी सीखने की।
जी। जी।
क्यों? धीरे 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 संपर्क भाषा बनती जा रही है।
ट्रू।
और मैं आपको एक ये मैं और बताता हूँ, आप जब यहाँ पे अंग्रेजी शासन था, अंग्रेज़ों का शासन था, तो वहाँ पे यहाँ पे के जो यहाँ पे मेन अंग्रेज के जो प्रधान जो थे, चीफ थे यहाँ पर, वो आए थे, तो उन्होंने एक लेटर लिखा था अपने लंदन में कि मैंने हिंदी सीखी, अब मेरे को किसी से हिंदी में किसी भी कोने में चले जाऊँ मेरे को तकलीफ़ नहीं होती।
जी। जी। <laughs> जी।
तो मतलब क्या होता है कि यहाँ पे आने के बाद हिंदी आपको जहाँ पे, जैसे मान लीजिए मैं ते, तेलंगाना में हूँ, आंध्रा में आया था, तो मेरे को तेलुगु सीखनी चाहिए।
जी। जी जी।
जितनी जितनी ज़्यादा जितनी ज़्यादा लैंग्वेज सीखेंगे आप, उतना ही आपको फ़ायदा है।
जी, वेरी ट्रू। जी।
हमको फ़ायदा नहीं होगा, आपको फ़ायदा होगा अगर आप सीखती हैं।
जी।
तो क्या था, आपको इनिशिएटिव लेना पड़ेगा किसी काम के लिए।
जी।
आप कोई भी काम कर रहे हैं, जब तक आप इनिशिएटिव नहीं लेंगे, प्रयास नहीं करेंगे, और सक्सेसफुल नहीं हो सकता।
जी।
एक यहाँ पर करीब पचास किलोमीटर एक विलेज है, तो वहाँ पे मैं एक चीफ गेस्ट बन के गया था, बैंक की तरफ, बैंक का प्रोग्राम था तो उसमें गया था।
जी। अच्छा। जी।
अब मैं चीफ गेस्ट था, मैंने क्या उसके बाद प्रोग्राम स्टार्ट होने के बाद तो उन्होंने कहा बाद में कि भाई सर आप बोलिए, अब चीफ चीफ गेस्ट है तो बोलना ही पड़ेगा।
अच्छा। हम्म।
तो मैंने कहा भाई हिंदी में बोलूँ इंग्लिश में बोलूँ? बोले सर तेलुगु में बोलिए। मैं क्या तेलुगु तो भी नहीं आती।
ओके। हाँ, हाँ।
तो बोले सर थोड़ा बहुत कोशिश करिए। देखिए, where there is a will there is a way, जहाँ चाह वहाँ रहा, मैं इस बात में विश्वास करता हूँ।
जी। जी।
तो आप विश्वास नहीं करेंगी, मैंने पाँच मिनट तेलुगु में बोला है नॉन स्टॉप, टूटी फूटी, लेकिन पर्पज़ क्या था कि मैसेज हमारा वहाँ पहुँचना चाहिए।
अच्छा। हाँ, चलेगा। <laughs> जी।
और दे वर सो हैप्पी, इतना खुश थे वो लोग कि भाई हाँ हमको हमारी भाषा में हमसे बात की। तो आपकी बात सही है, अगर हम आपकी भाषा में आपसे बात करेंगे तो क्लोजनेस जल्दी होगी, इंटीमेसी बढ़ेगी और आपस में प्यार भी ज़्यादा होगा, क्योंकि भाई हम एक दूसरे को समझ सकते हैं।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
जी
तो भाषा का भी एक बहुत बड़ा रोल होता है। जैसे आपने अभी बताया कि आप चीफ गेस्ट बनकर अ, किसी विलेज में गए थे। I think आपके प्रोफाइल को जब मैं पढ़ रही थी तो उसमें ये था कि आप काफ़ी सारी सोशल एक्टिविटीज़ भी करते हैं।
जी हाँ।
काफ़ी सारी आप अ, संस्थाओं से जुड़े हैं, काफ़ी सारे लोगों की लाइफ में अ, ना केवल आपके पीआर को लेकर बट अदरवाइज़ भी आप काफ़ी इम्पैक्ट लाने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी इस जर्नी के बारे में हमें बताइए कि किस तरह से आप सोशल सर्विस अ, करते हैं।
हम लोगों में कहा कहावत है कि आप किसी को दान दे रहे हैं तो राइट हैंड से दान दे रहे हैं तो बाएं हाथ को पता नहीं चलना चाहिए।
पता नहीं चलना चाहिए।
वो मेरे सिखाया जाता है, हम लोगों को बचपन से ही सिखाया जाता है कि चैरिटी कैसे करना, और इसमें जो है धीरे धीरे आदमी बढ़ता चला जाता है।
जी। जी।
इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको पैशन होना चाहिए, दूसरे की रेस्पेक्ट करनी चाहिए, दूसरे को प्यार करना चाहिए, और ये जर्नी जो है अनंतर चलती रहती है, निरंतर चलती रहती है, इसमें कोई रुकावट नहीं आती।
ट्रू। बिल्कुल।
हाँ, आपके अंदर भाई, आपके मन के अंदर वो होना चाहिए कि दिल में है तो कुछ करना है तो करना है।
Very true, very true. तो किस तरह की संस्थाओं से आप जुड़े हैं और अ, किस तरह से अ, मतलब द- जैसे आपने बोला कि अपना प्रचार खुद करना चाहिए, पता चलना चाहिए लोगों को, तो हो सकता है ये इंटरव्यू देखकर लोग ये भी इंस्पायर हो कि भाई हम भी, हमें भी सोशल सर्विस करना चाहिए, हमें भी अपनी अ, एक कोशिश करनी चाहिए लोगों की ज़िंदगी में इम्पैक्ट लाने की।
जी,
तो आप अ, अपनी कहानी के द्वारा लोगों को जो इंस्पायर कर रहे हैं दूरदर्शन के इस माध्यम से, आप आज लोगों से बात करके ये बताइए कि किस तरह की संस्थाओं से आप जुड़े हैं जो आपका पैशन है और अ, कौन से ऐसे विषय हैं जो आपके दिल के बहुत करीब हैं?
मेरा एक एम है कि मैं लोगों की सेवा करूं।
जी।
एक मैगजीन में मेरा इंटरव्यू लिया था उन्होंने, बॉम्बे से पब्लिश होती थी, उसमें इंटरव्यू लिया था। उन्होंने पूछा था आपका एम क्या है, इंग्लिश में इंटरव्यू था।
जी।
तो मैंने कहा था कि I don't want to die unheard.
अच्छा।
हमने ये, उन्होंने जब आप पूछा हमने जवाब दे दिया, I don't want to die unheard, मैं बिना कुछ करे मरना नहीं चाहता, देश के लिए कुछ करना है।
ji.
वो उन्होंने कैप्शन दिया।
वाह।
और बहुत सारे इंटरव्यू आए। अभी एक और इंटरव्यू आया था, उसमें उन्होंने पूछा था, तो हमने कहा था मुझे यूं ही नहीं मरना है, देश के लिए कुछ करना है।
वाह।
मैं अग्रवाल समाज से जुड़ा था, अग्रवाल समाज का प्रेसिडेंट था।
जी।
मैं आ, मैं फ्रेंड्स ऑफ ट्राइबल सोसाइटी एक ऑर्गेनाइजेशन है, we are running about one lakh school in remote rural area in the country.
जी। वाह।
और मैं इसका स्टेट का वाइस प्रेसिडेंट हूँ, सी एस आर कमेटी का साउथ इंडिया का चेयरमैन हूँ।
जी। जी।
और उसमें हम लोग क्या करते हैं कि we give them basic education.
अच्छा।
गांव में देखिए क्या होता है, विवेकानंद जी ने कहा था कि अगर बच्चा स्कूल नहीं आ सकता तो स्कूल को उसके पास जाना चाहिए।
अच्छा।
वो कंसेप्ट हम लोग लेके चले थे। तो उसमें जो है गांव में होता है, हमारा कोई बिल्डिंग नहीं, कुछ भी नहीं होता है, चौपाल में पढ़ा देते हैं या क्या नाम जो है गांव का ही टीचर होता है, उसको हम ट्रेन करते हैं और या पेड़ के नीचे पढ़ा देते हैं।
जी। अच्छा। जी।
हमारा पर्पज़ क्या है, इस संस्था का पर्पज़ क्या है कि सबसे पहले बच्चे को बेसिक एजुकेशन,
जी।
हेल्थ के बारे में बताना, सैनिटाइजेशन के बारे में बताना, अपने कल्चर के बारे में बताना कि भाई आजकल क्या है, कल्चर आदमी अपना भूलता जा रहा है, तो उसके कल्चर के बारे में बताना, और सबसे ऊपर देशभक्ति।
ट्रू। अच्छा।
हम इस पर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस इसको देते हैं, देशभक्ति को इम्पोर्टेंस देते हैं। अब मैं बताता हूँ उसको, मेरे लिए सारे धर्म बराबर और सबको मैं इज्जत देता हूँ।
जी।
अब कश्मीर में अब कुछ देर साल पहले हम लोगों के सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड स्कूल थे रिमोट रूरल एरिया में, जहाँ कोई नहीं जाता।
अच्छा। ओके।
तो वहाँ पे जो है हमने जाके स्कूल खोला, वहाँ पे पढ़ाई करी, सब कुछ किया। और एक बार अजीब डोभाल जी ने सर्वे कराया कि उस पर्टिकुलर एरिया में स्टोन पेंटिंग क्यों नहीं होती।
ओके। ओह!
पूरे जगह सर्वे का उस पर्टिकुलर एरिया में जहाँ जहाँ, तो उनको पता चला यहाँ पे एकल विद्यालय चल रहे हैं। हम लोग वहाँ भी कभी धर्म की बात नहीं, हिंदू मुस्लिम या कोई भी बात नहीं करते थे। हमारा एक ही एम था कि देशभक्ति, हमारा कल्चर और सबसे ऊपर देश हमारा।
वॉव!
आप विश्वास नहीं करेंगे, वहाँ पे टीचर भी मुस्लिम थी, वो बच्चे भी मुस्लिम थे, लेकिन टीचर भी वंदे मातरम बोलती थी, भारत माता की जय बोलती थी, और बच्चे भी भारत माता और वंदे मातरम बोलते थे।
अच्छा। अच्छा। जी।
तो ये हमारा इम्पैक्ट है कि भाई हमें अपने देश के बारे में बताना, राष्ट्र सर्वोपरि, इसमें मैं विश्वास करूँ।
जी। जी। हाँ, आई थिंक रिलीजन और लैंग्वेज से भी बढ़कर जैसे जो देश है, जो नेशनलिज्म की फीलिंग आप प्रमोट कर रहे हो अपने स्कूल्स के द्वारा, एक एजुकेशन जो एम्पावरमेंट होता है, आई थिंक ये एक बहुत ही खूबसूरत सा कॉज है, कि बहुत ही अच्छा मिशन है जिसके थ्रू हम पीआर के स्किल्स को भी लोगों तक पहुंचा सकते हैं, एक देशभक्ति की फीलिंग भी और भाषा को भी लेकर जिसके प्रति आपका काफ़ी रुचि है, प्रेम है, ये सब भी। तो एक पूरा पैकेज है जो आप लोगों को ऑफर कर रहे हैं अपने अपने इस you know life के द्वारा। तो इसी बात को आगे लेके जाते हुए हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाइएगा, हम अभी वापस आते हैं। पीआर के स्किल्स को लेकर जो छोटी-छोटी टिप्स आज हम सीख रहे हैं, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये आपकी लाइफ में आगे बहुत काम आने वाली चीज़ें हैं। हमारे साथ जुड़े रहिए, कहीं मत जाइएगा। हम बात कर रहे हैं डॉक्टर अजय कुमार अग्रवाल जी से। Welcome back. हम बात कर रहे हैं डॉक्टर अजय कुमार अग्रवाल जी से, जो हमसे बात कर रहे थे उनकी जर्नी के बारे में। बैंक में बतौर एजीएम रिटायर हुए हैं from Central Bank of India. उन्होंने पीआर को, उसके मिशन को, पीआर किस तरह से हमारी ज़िंदगी को इम्पैक्ट करता है, अपनी लाइफ का एक मिशन बनाया है, लोगों तक पहुंचाने की उन्होंने एक सार्थक कोशिश करी है, अ, किताब लिखी है, कई सारे उन्हें अवार्ड्स मिले हैं और काफ़ी सारे सोशल सर्विस मिशन से भी वो जुड़े रहे हैं। हम बात कर रहे हैं उनकी इस जर्नी के बारे में, लाइफ की उनकी इस सोशल सर्विस की जर्नी के बारे में। वो हमसे बात कर रहे थे कि देश में ही नहीं विदेश में भी उन्हें काफ़ी सारे अवार्ड्स मिले हैं, काफ़ी उन्हें सराहना मिली है। तो आपके अवार्ड्स के बारे में आप बता रहे थे कि कई सारे अवार्ड्स ऐसे हैं जिनके बारे में आप हमें बताना चाहते हैं, तो प्लीज़ हमें बताइए उनके बारे में।
देखिए, मैं बताया ना, अगर आप हटके काम करेंगे तो आपको रिकग्निशन मिलेगा, प्रोत्साहन मिलेगा, अप्रिसिएशन मिलेगा।
<clears throat> जी। जी।
तो मैं बताया, रामपुर में जब था तो मैंने लियो क्लब और जेसी ज्वाइन किया था, उससे मैंने बहुत कुछ सीखा है।
जी। अच्छा।
उसके बाद ये है यहाँ पर, वहाँ पे भी मेरे को बेस्ट पीआरओ का अवार्ड मिला था।
जी।
उसके बाद सेंट्रल बैंक में आया था, सेंट्रल बैंक में मेरे को आउटस्टैंडिंग पीआरओ का जॉब मिला। जो मैं यहाँ काम करता था, हमारा सेंट्रल ऑफिस और पीआरओ को लिखता था कि वहाँ अग्रवाल साहब ने ऐसा काम किया, आप भी कीजिए।
जी। अच्छा।
और यहाँ पर जो है मैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके के काम करता था।
अच्छा।
और मेरे को अवार्ड्स भी, जैसे यहाँ पे एक मैं बहुत पुरानी की बात है, मेरे को 1987 में Indira Gandhi national integration award मिला था।
जी। अच्छा।
हाँ, तो उसमें जो है हमने जो गांव में सर्विस की थी, गांव में उसको अपना पॉपुलराइज किया था बैंक को, उसके लिए मिला है।
जी। अरे वाह!
फिर एट्टी एटी सेवन एंड में मेरे को एक यूनिटी अवार्ड मिला है, वो डॉक्टर बलराम जाखड़ उस समय के लोकसभा स्पीकर थे, उनके द्वारा मिला है।
अच्छा। जी। अरे वाह!
मैंने इससे और जेसीज में मैं उस्मानिया जूनियर चैम्बर का प्रेसिडेंट था।
जी।
सिर्फ सात महीने में मैंने 83 प्रोग्राम्स किए।
वाओ!
That I also feel, कभी कभी मेरे को लगता है कि मैंने कैसे किए एक महीने में।
कैसे किया? <laughs>
तो एक फुल एक मंथ था, वो पूरा अब इसी के लिए था कि हर दिन प्रोग्राम था, नहीं तो सात महीने में एटी थ्री प्रोग्राम नहीं कर सकते।
अच्छा। नहीं हो पाते, हाँ।
और उसकी और ऐसा नहीं होता था खाली प्रोग्राम कर दिया, मेरे जितने भी प्रोग्राम मैंने किए उस पर अच्छी क्राउड होती थी, मीडिया कवरेज होती थी, सब कुछ होता था।
वाओ! जी।
तो उसमें जो है मुझे वहाँ का आउट ऑफ 82 प्रेसिडेंट मेरे को best president of the state award मिला है।
जी। वाओ! फैंटास्टिक।
उसके बाद हमको कमल पत्र अवार्ड मिला है, that is given to a outstanding young achiever award at the state level.
अच्छा।
और मेरे जब मैं था वहाँ पर तो बेस्ट प्रेसिडेंट का अवार्ड मिला है, और उसके साथ साथ आउट ऑफ टेन आठ जो है मेरे को आउटस्टैंडिंग अवार्ड मिले स्टेट लेवल पे।
अच्छा।
तो क्या होता है कि आपको करने का कुछ जज्बा होना चाहिए डिफरेंट।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो आज भी लोग मेरी तारीफ़ करते हैं कि भाई आज भी ऐसा प्रेसिडेंट हमारे जूनियर चैम्बर में नहीं आया।
<laughs> अरे वाह!
तो जहाँ भी जाइए आप अपना मार्क छोड़िए। बैंक में था मैं, बैंक में कोई भी आता था तो मेरे जोनल मैनेजर या मेरे जो भी होता था कि उन्होंने काम सौंप दिया,
जी। जी।
तो उस काम को पूरा करते ही बताना। काम आपको कब सोचे सौंपेंगे आप आपने, जब आपको जो है उनको मालूम है कि आप जो है सिस्टमेटिक करेंगे उसको, विदाउट एनी फ्लॉलेस करेंगे, तो आपको अपनी खुद की इमेज बनानी है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इसके अलावा मेरे को जो है अपना भारत अग्ररत्न मिला है, अवार्ड मिला है।
Guinness book of world records में भी आ, आपका शायद मेंशन हुआ है, नाम आया है।
आपको कैसे मालूम?
<laughs> हमने भी अपनी रिसर्च करी है।
<laughs>
<laughs> तो
इसमें क्या हुआ, अभी मैंने अनाउंस नहीं किया है।
अच्छा।
एक्चुअली लंदन में मेरे को जाना था, वहाँ पर ये अवार्ड दिया गया था और ये अपना जो लॉर्ड्स का क्रिकेट ग्राउंड है उसमें था। मैं कुछ कारण कारणों से नहीं जा पाया, तो उन्होंने मेरे को सर्टिफिकेट भेज दिया, मोमेंटो भेज दिया।
अच्छा। अच्छा।
तो ये अवार्ड जो है हमको जो है top twenty three change leader in the world.
Wow! Fantastic.
So for me with the blessings of the भगवान की जो ब्लेसिंग्स के साथ मैं मैं अचीव किया है।
जी।
और मैं कुछ ना कुछ करता रहता हूँ, बहुत सी जगह जाता हूँ, लेक्चर भी देता हूँ, बहुत सी सिंपोजियम में दे, लेक्चर देता हूँ।
जी। जी।
बहुत से एक मैंने सिंपोजियम की थी, इंटरनेशनल सिंपोजियम हैदराबाद, उसमें media message and measurement, media message and measurement.
अच्छा। ji. Measurement.
आप कोई भी काम कर रहे हैं तो आप कौन सा मीडिया यूज कर रहे हैं, फिर उसको मेजर कैसे करते हैं, पता चलना चाहिए ना कि इसका फीडबैक।
जी।
पब्लिक रिलेशंस में फीडबैक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट.
एब्सोल्युटली, बिल्कुल।
हम कहते हैं ब्रांच में कि जो स्टाफ है, they are ears and eyes of the management, what they perceive.
बिल्कुल। True.
अब हम टॉप बॉस जो है डायरेक्ट ग्राउंड लेवल पे नहीं जा सकता, तो उसको जो है अपना अपने ऊपर they are the getting the information through the public, through the staff members.
ट्रू, ट्रू, ट्रू. Ji. वहाँ पे तो पर्सनली आप ले रहे हैं, जैसे आज की डेट में डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी
जैसे आप मेजर कैसे करेंगे कि जो आपने नया फीचर से इम्प्लीमेंट किया है उससे पब्लिक को कितना फ़ायदा हो रहा है। तो जो आप काम करते हैं ठीक है, बट उसका इम्पैक्ट भी हो रहा है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, ताकि आपको ये पता चले कि आपने जो किया है उससे सही में कुछ फ़र्क पड़ रहा है या फिर आप अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करें। तो ये मेजरमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आपने वैलिड पॉइंट रेज किया है।
जी नहीं, बिल्कुल सही बात है, बहुत बहुत ज़रूरी है।
जी।
आपको पता चलना चाहिए कि आपका जो आपने किया है वो सही किया है या गलत किया है।
एब्सोल्युटली।
और इसके अलावा जो है मैं कई और प्रोग्राम भी करता हूँ, तो मैं I take the feedback from them और उनसे पूछता हूँ कि भाई ये प्रोग्राम कैसा रहा, क्या इस, मैं ये नहीं पूछता हूँ कैसा रहा, मैं उनसे पूछता हूँ इसमें मेरी कमियाँ बताइए क्या थी, जिससे कि मैं नेक्स्ट टाइम अगर मैंने कुछ कमी की तो मैं इसको इम्प्रूव कर सकूँ।
जी। <clears throat> जी। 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 एब्सोल्युटली। एब्सोल्युटली।
तो ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है आपके लिए। मैं आपको दो तीन चीज़ें बताऊँगा, आपको मंत्र दूंगा, मंत्र बताना चाहता हूँ, लोगों पब्लिक को बताना चाहता हूँ।
जी। जी।
सबसे पहले आपको इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, आपको प्रोएक्टिव होना पड़ेगा।
जी।
जैसे आप हमसे एक्सपेक्ट करें कि मैं आपके पास आऊँ, अगर आप मेरे पास आती हैं that is PR.
जी। Okay.
मैं आपके पास आऊँ, मुझे आपसे बात करती हूँ, मैं आपके पास आया, that is PR.
Ji.
We should not feel shy.
Correct.
अब मैं जाता हूँ, ट्रेन में जाता हूँ, बस में जाता हूँ, फ्लाइट में जाता हूँ, I make it a point to talk to my next person sitting with me. I don't know him, he don't know me, but all of sudden they become very close, we become very close.
How nice. Correct.
तो क्या है कि उनको मालूम है कि भाई हाँ चलो एक से हमारा आजकल फ्यूचर क्या है, नेटवर्किंग का है।
Good, correct. जी।
जितनी ज़्यादा आपके पास नेटवर्किंग होगी, और networking can be done through social media.
Absolutely. Ji.
PR जो है, सोशल मीडिया जो है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल कर पीआर का करता है।
ट्रू.
सोशल मीडिया के थ्रू आप कहाँ से कहाँ आप पहुँच जाएंगे आपको खुद को नहीं मालूम।
Very true.
और सोशल मीडिया में जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप है, ये सब all communicate what type of person you are, लेकिन उसमें भी बहुत आपको केयरफुल रहना पड़ेगा।
जी। जी, जी।
जहाँ अच्छा है वहाँ ख़राब भी है।
जी।
आपने कोई चीज़ पोस्ट कर दी, एक्स पे कोई चीज़ पोस्ट कर दी, आप वापस नहीं ले सकते।
जी।
ओनली you have टू उसको बताना पड़ेगा कि ये गलती से पोस्ट हो गया।
बिल्कुल।
लेकिन एक बार जो तीर आपके हाथ से निकल गया उसका मिसयूज होता है।
<laughs> ये तो वैसे ही हुआ जैसे आप बोलने से पे भी बोलने से पहले भी सोचना चाहिए आपको, क्योंकि अगर शब्द निकल गए आपके मुंह से तो फिर वो वापस लेना बहुत मुश्किल है।
जी।
तो सोशल मीडिया भी जैसे आप बोल रहे हो कि रिस्पॉन्सिबली यूज़ करो, बहुत सोच समझ कर उसमें लिखो कि आप क्या लिखना चाह रहे हो। आ, मैं ये नहीं बोलूँगी कि डिप्लोमेटिक रहो, बट ऐसे लिखो कि सामने वाले की फीलिंग्स को हर्ट ना हो और आपका मैसेज भी चला जाए। तो वो भी अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप सामने वाले को इतनी इज्जत दे रहे हो कि हम अपना अपनी बात बताना चाहते हैं बट आपकी फीलिंग्स की रिस्पेक्ट करते हुए। तो ये भी पीआर का जैसे एक बहुत, आई थिंक आपकी हर एक्सपीरियंस, हर उसमें कुछ ना कुछ हमें सीखने को मिल रहा है। तो हमारे ऑडियंस को आज ये बताइए कि क्या ऐसे टिप्स हैं जिससे हम पीआर कर सकते हैं, जिससे हम अपनी नेटवर्किंग बढ़ा सकते हैं, जिससे हम अपनी लाइफ का आज जो एक लेवल है उसे नेक्स्ट लेवल तक लेके जा सकते हैं।
मैं फिर आपसे एक बार रिपीट करना चाहूँगा, जहाँ चाह वहाँ रहा।
ओके।
अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो आपको अपने को दूसरे के हिसाब से एडजस्ट करना पड़ेगा, सिचुएशन के हिसाब से एडजस्ट करना पड़ेगा, मुझे आपके हिसाब से एडजस्ट करना पड़ेगा। I can not expect जैसे आप मेरे साथ एडजस्ट करें, पहले मुझे करना पड़ेगा।
जी।
तो क्या होता है, उससे आपका कंटिन्यूशन होता है और आप धीरे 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 अपने जो एम है जो आपका उसकी तरफ आप बढ़ते चले जाते हैं।
जी।
सोशल मीडिया में बताया मैं आपको बहुत सारी चीज़ें हैं। आप you can be popular in a day, you can reach you can reach to the masses in a day.
अच्छा, <laughs> true, True.
अब जैसे मैं आर्टिकल लिखता हूँ डेली, हर महीने में दो तीन आर्टिकल मेरे आते हैं न्यूज़पेपर पे।
जी। अच्छा।
मेरे को पैशन है, Again I want to be outstanding in that field. मैं अभी हिंदी में जैसे आपको बताया हिंदी में बुक आ रही है, अभी उसके बाद मेरी ऑटोबायोग्राफी भी आ रही है।
जी। अच्छा।
उसके बाद जो मेरे जितने भी आर्टिकल्स हैं उनकी कंपाइल करके उनको एक पूरा बुकलेट बना के मैं चाहता हूँ कि लोगों तक पहुँचे कि पीआर क्या होता है, उसका इम्पोर्टेंस क्या है, उसका वैल्यू क्या है, उस पीआर, अच्छे पीआर से आप क्या अचीव कर सकते हैं, कहाँ तक पहुँच सकते हैं।
अरे वाह! Very nice.
अगर आपने अच्छा काम किया है तो आपके अच्छे रिलेशन है तो आपको बॉस भी लाइक करेगा, बॉस लाइक करता है तो आपको प्रमोशन मिलेगा और ऊपर तक बढ़ता जाएगा।
जी। जी। ट्रू।
अभी भी मैं I am, आपने बताया था कि मैं सेंट्रल बैंक से रिटायर हुआ, रिटायर नहीं हुआ मैं, मैंने वॉलंटियर रिटायरमेंट लिया था क्योंकि मेरे को दिल्ली नहीं जाना था, इसलिए मैंने वॉलंटियर रिटायरमेंट लिखा।
आपने वॉलंटरी रिटायरमेंट लिया है। जी।
उसके बाद भी मैं खाली नहीं बैठा और कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करता रहता हूँ।
अच्छा।
आर्टिकल लिखता हूँ, न्यूज़ रेडियो पे प्रोग्राम देता हूँ, टीवी पे प्रोग्राम देता हूँ, डिस्कशन में जाता हूँ, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन में एसोसिएट हूँ अभी भी, तो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करता रहता हूँ।
Very nice.
कई बार अभी तो मेरे पास कई जगह से इन्फॉर्मेशन भी आया कि इनविटेशन आया कि आप आइए फॉरेन कंट्री से लेक्चर देने के लिए, तो मैं सोच रहा हूँ कि अभी जाना है मेरे को।
Very nice. जी। जी।
तो कुछ ना कुछ आदमी को करते रहना चाहिए, खाली नहीं बैठना चाहिए।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
अगर आपको सक्सेसफुल होना है और हटके
जी। <laughs>
जो आप कर रहे हो, मैं कर रहा हूँ, जो दूसरा कर रहा है, वो पब्लिक रिलेशंस नहीं होता, उससे आपको रिकग्निशन नहीं मिलेगा।
जी।
जहाँ भी हैं आप, एक अपने ऑफिस में भी आप अगर हैं तो आप हंस के बोलिए सबसे, एक अपनी इमेज क्रिएट करिए।
ट्रू।
क्या होता है पीआर में, क्या होता है, सबसे पहले हमें अपनी इमेज क्रिएट करनी पड़ेगी, तभी आप हमको रिकग्नाइज करेंगे, तभी हमको आप सपोर्ट करेंगे, नहीं तो आप सपोर्ट नहीं करेंगे।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये छोटी इनिशिएटिव है। अगर आपको सक्सेसफुल होना है तो आपको इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। फिर आपका, मैं आपको जैसे बताया, ड्रेस है, अपीयरेंस है, सबसे इम्पोर्टेंट ड्रेस है।
बिल्कुल। जी।
आपका अगर वेल ड्रेस्ड है, फिफ्टी परसेंट काम आपका वैसे हो जाता है।
<chuckles>
इनिशिएटिव है। और क्या नाम आपका बात करने का तरीका, किसी को रिस्पेक्ट, अगर मैंने आपको इज्जत दी, मैंने कुछ दिया आपको, बताइए कुछ दिया आपको?
बिल्कुल। मतलब फिज़िकली तो कुछ नहीं दिया बट हाँ, मतलब एक अच्छी फीलिंग दी, एक अच्छा अ, मतलब एक अच्छा फीलिंग दिया।
मैंने आपके दिल में अपनी जगह बनाई, मैंने कुछ नहीं दिया आपको, आपसे लिया।
जी। <laughs> जी।
क्या लिया? आपके दिल में जगह बनाई।
जी।
तो ये जो है, आप अगर किसी को रिस्पेक्ट देते हैं, मेरे फादर सिखाते थे अपने से बड़े की इज्जत करो, चाहे वो पियून को ना हो, कोई बात नहीं है, आपको कुछ नहीं तो आशीर्वाद तो मिलेगा।
जी, जी। जी।
अब जैसे बताया कि अब मैं चैरिटी करता, बहुत चैरिटी करता हूँ, अभी भी मैं बहुत चैरिटी करता हूँ, बहुत सेवा करता हूँ लोगों की, बहुत से लोगों को सपोर्ट करता हूँ।
जी। जी।
तो ये सब क्या है, ये सिखाया गया है हमको, और इससे आपकी खुद की इमेज बढ़ती है।
जी। जी। ट्रू।
मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहती हूँ कि आप दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में आज आए, हमारे साथ जुड़े, हमें बहुत सारी बातें बताई आपने अपनी लाइफ के बारे में, आपके एक्सपीरियंसेस के बारे में, आपकी यहाँ तक की जर्नी के बारे में। होपफुली आज हमारी जो ऑडियंस है वो देखकर आपसे काफ़ी इंस्पायर हुई है और अपने इस पैशन को, अपने इस मकसद को दुनिया तक पहुँचाने की आपकी ये जो कोशिश है उसे हम बहुत बहुत इंस्पायर हुए हैं। आपको बहुत बहुत थैंक यू कहना चाहते हैं।
धन्यवाद पूनम जी। मैं आपको सच बताऊं, मैंने भी आपसे बहुत कुछ सीखा है इस कन्वर्जन में।
अच्छा,
<laughs> कन्वर्सेशन
thank you so much, thank you.
it's learning is a process.
So learning is a process, बिल्कुल बिल्कुल। तो हम बात कर रहे थे डॉक्टर अजय कुमार अग्रवाल जी से, जो हमसे बात कर रहे थे पीआर, उसकी इम्पोर्टेंस के बारे में, अपने पैशन के बारे में, अपनी ज़िंदगी की इस मकसद के बारे में। वह चाहते हैं कि उनकी आवाज़ लाखों तक पहुँचे, पूरी दुनिया तक पहुँचे। वह चाहते हैं कि पीआर के इस मकसद को हर इंसान अपनी ज़िंदगी में उतारे, उसे उससे एक सक्सेसफुल अपना करियर बनाए, अपने रिलेशनशिप में भी एक नेक्स्ट लेवल पे उसे ले जाने की कोशिश करे। होपफुली आपको आज का ये कार्यक्रम बहुत अच्छा लगा हो, काफ़ी कुछ इससे सीखने को मिला है, इसके बारे में सोचिए। और हम मिलते हैं आपसे दूरदर्शन यादगिरी की अगली प्रस्तुति में। तब तक मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबसे विदा लेती हूँ।